नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, यदि आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। इस पृथ्वी पर जितने भी प्रकार के खाद्य पदार्थ पाए जाते हैं वह न केवल प्राणियों की भूख को शांत करने का कार्य करते हैं, बल्कि कई प्रकार से किसी न किसी तरह से उनके लिए फायदेमंद भी साबित होते हैं। परमात्मा ने फल, फूल, सब्जी, कई प्रकार के खाद्य पदार्थ प्राणी के लिए इस धरातल पर बनाए हैं। यदि उनके फायदे के हर एक व्यक्ति को जानकारी हो जाए तो इससे बड़ी आसानी के साथ वह उनका लाभ ले सकता है। सभी प्रकार के खाद्य पदार्थों में कई प्रकार के पौष्टिक तत्व मौजूद होते हैं जो शारीरिक रूप से बेहद फायदेमंद होते हैं। सभी प्रकार की शारीरिक कमजोरी को दूर करने के साथ ही शरीर को हष्ट-पुष्ट और बलवान बनाने के लिए यह फल, फूल और सब्जी बेहद ही प्रभावी माने जाते हैं। दोस्तों, आज का यह वीडियो आप लोगों के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण साबित होगा, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक तीन ऐसी सब्जियों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें यदि आप सप्ताह में एक दिन की सेवन करें तो इससे आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होगी और धन का आगमन बड़ी तेजी से आपके जीवन में होने लगेगा। इसलिए दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखें और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। वैसे तो सब्जी का सेवन हर घर में किया जाता है। इस दुनिया में कई प्रकार की सब्जियां पाई जाती है, जिनमें से कुछ सब्जियां ऐसी होती हैं जिनमें कई प्रकार के पोषक तत्व पाए जाते हैं जो शरीर की सभी प्रकार की बीमारियों को जड़ से खत्म करने के लिए बेहद ही प्रभावी माने जाते हैं। आमतौर पर देखा जाए तो ज्यादातर लोग टमाटर, आलू, प्याज, बैंगन, कद्दू ऐसी सब्जियों का सेवन करना पसंद करते हैं। इसके अलावा भारत में ज्यादातर फूल गोभी, पत्ता गोभी और कई प्रकार की सब्जियां होती हैं, उन्हें बड़े चाव के साथ खाया जाता है। दोस्तों, इन सभी खाद्य पदार्थों में कई प्रकार के पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं, लेकिन यदि आप इन्हें मसाले के साथ बनाते हैं तो इनके पौष्टिक तत्वों में कमी आ जाती है। यदि हमारे द्वारा बताए गए इन सब्जियों को यदि आप नियमित रूप से सेवन करना प्रारंभ देते हैं तो इससे आपके जीवन में धन का आगमन भी बड़ी ही तेजी से आना प्रारंभ हो जाएगा। इन सब्जियों का नियमित रूप से सेवन करने से धन का अभाव खत्म हो जाता है, माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है और जो ग्रह आपका कमजोर होता है वह भी पॉजिटिव रूप से आपको फल प्रदान करने लगता है। दोस्तों, जिन सब्जियों के बारे में हम बात कर रहे हैं उनमें पहली सब्जी शकरकंद की सब्जी है। हाँ मित्रों, शकरकंदी एक बहुत ही अच्छी सब्जी मानी जाती है। आपको बता दें, यदि आप शकरकंदी का सेवन नियमित रूप से करना प्रारंभ कर देते हैं तो निश्चित रूप से आपके जीवन में धन का आगमन होने लगेगा। माता लक्ष्मी की कृपा दृष्टि बरसेगी, आप पर बनी रहेगी। ज्यादातर लोग शकरकंदी का सेवन नहीं करते हैं, लेकिन आपको बता दें, ज्योतिष शास्त्र में इसे बेहद ही प्रभावी बताया गया है, जिसकी वजह से इसका प्रभाव भी बहुत ही पॉजिटिव रूप से और बहुत जल्दी देखने को मिलता है। यदि आपने अभी तक अपनी डाइट में शकरकंद को शामिल नहीं किया है तो अभी शकरकंद को अपनी डाइट में शामिल कर लीजिए।
यह न केवल आपकी सेहत को बेहतर बनाने का कार्य करेगा, बल्कि आपकी तिजोरी को भरने का कार्य भी बड़ी सहजता के साथ कर देगा। जिस घर में शकरकंद खाई जाती है उस घर का रुतबा बहुत ही तेजी से बढ़ता है। उस घर में सदैव पॉजिटिव ऊर्जा का संचार होता रहता है। उस घर की प्रतिष्ठा बड़ी तेजी से बढ़ती है। दूसरी सब्जी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों, वह कद्दू की सब्जी है। यदि आयुर्वेद की दृष्टि से देखा जाए तो कद्दू की सब्जी जो होता है वह कई प्रकार के पौष्टिक तत्वों से परिपूर्ण होता है, जिसकी वजह से ये न केवल खाने में स्वादिष्ट होता है बल्कि हमारे स्वास्थ्य को बेहतर रखता है। साथ ही दोस्तों, शास्त्रों में भी इसे बहुत ही प्रभावशाली माना गया। यदि आप कद्दू की सब्जी को सप्ताह में एक दिन सेवन करते हैं तो इससे धन का प्रवाह नियमित रूप से आपके घर परिवार में बना रहता है। वैसे तो कद्दू की सब्जी ज्यादातर लोग सेवन करते हैं, लेकिन इसके फायदे के बारे में ज्यादातर लोग नहीं जानते, जिसकी वजह से उसे इग्नोर कर देते हैं। लेकिन अब जानने के पश्चात आप कभी इग्नोर नहीं करेंगे। दोस्तों, यदि तीसरी सब्जी के बारे में बात की जाए तो वह मंगोड़ी का सब्जी है। मंगोड़ी की सब्जी को भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से कार्य करने वाला सब्जी कहा जाता है। यह न केवल खाने में स्वादिष्ट होता है, बल्कि शास्त्रों के आधार पर देखा जाए तो यह चमत्कारिक रूप से लाभ प्रदान करता है। यदि आप इसका नियमित रूप से सेवन करते हैं तो इससे आपके जीवन में कभी भी धन की समस्या नहीं होगी। माता लक्ष्मी की कृपा दृष्टि सदैव आपके घर परिवार में बनी रहेगी और आपके घर परिवार का हर एक पति तेजी से तरक्की करते हुए आगे बढ़ेगा। जी हां दोस्तों, यह एक ऐसी शक्तिशाली सब्जी है जो आपकी किस्मत को चमका सकता है, इसीलिए नियमित रूप से इसका सेवन करना प्रारंभ कर दीजिए। यदि चौथी सब्जी के बारे में बात की जाए तो दोस्तों, वह कड़ी पत्ता की सब्जी है। यदि आप कड़ी पत्ता को अपने सब्जियों में लगाते हैं तो इससे आपके जीवन में धन का आगमन बना रहता है। पत्ता न केवल सब्जियों में खुशबू लाने का कार्य करता है, बल्कि यह हमारी किस्मत को चमकाने में भी प्रभावी होता है। यदि आप गुरुवार के दिन किसी सब्जी में कड़ी का पत्ता लगाते हैं तो इससे धन लाभ होता है, आपका मान सम्मान बढ़ता है, प्रतिष्ठा में वृद्धि होती है। गुरुवार का दिन गुरुदेव बृहस्पति को समर्पित माना जाता है, इसलिए गुरुदेव बृहस्पति भी इस दिन कड़ी की सब्जी का सेवन करने से बलवान बन जाते हैं। यदि पांचवी शक्तिशाली सब्जी के बारे में बात की जाए तो वह पालक की सब्जी है। दोस्तों, यदि आप पालक की सब्जी का भी नियमित रूप से सेवन करते हैं तो इससे घर में धन की कमी नहीं होती, सदैव घर में धन का आगमन होता रहता है। आप पालक पनीर बनाकर के पूरे परिवार के साथ बड़े चाव के साथ इसका सेवन कर सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों, मूली और पालक को सब्जी बनाकर इसका सेवन करते हैं तो इससे आपका राहु भी अच्छी तरीके से रिजल्ट देने लगता है। आशा है कि आज की इस प्रस्तुति में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें। धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।